गाइज आप भी free me ipl match देख, देखना चाहते हो तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। So hello dosto, welcome back to My YouTube channel. तो कैसे हो गाइज, I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो गाइज जैसा कि आप लोग थंबनेल में देखे हैं कि गाइज आप लोगों के लिए एक ऐसा ट्रिक लेकर आया हूं जिसे आप लोग देखकर खुश हो जाओगे। सो गाइज मैं आपको बता दूं कि आप यदि आप लोग ipl देखना चाहते हो तो आप लोग हॉटस्टार को डाउनलोड कर, कर लेते हो। पहले क्या था, इस ऐप पर ज़्यादा लोग नहीं थे तो free me आप ipl match देखते थे। अब क्या है कि यह ऐप बहुत ही पॉपुलर हो गया है, इस वजह से इस ऐप पर अब रिचार्ज करवाना पड़ता है। और मैं आपको बता दूं कि बिना रिचार्ज के आप free me ipl देख नहीं सकते, कोई भी और मूवी भी नहीं देख सकते, ना कोई ड्रामा ना कोई एपिसोड, कुछ भी नहीं। गाइज मैं बने रहिए हमारे वीडियो के साथ। आज मैं आप लोगों के को कुछ ऐप के बारे में बताना, बताने वाला हूं जहां से आप free me ipl, ipl देख सकते हैं या न्यू रिलीज बॉलीवुड मूवी सब कुछ free me आप देख सकते हैं, ड्रामा एपिसोड। तो गाइज सही सुना आ, आपने, मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं एक ऐसा ऐप। मैं तीन ऐप्स को बताने वाला हूं जिसे आप डाउनलोड कर लोगे। इसमें से कुछ ऐप्स आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएंगे जो मैं आपको लाइव प्रूफ दिखा रहा हूं, और कुछ ऐप्स जो आपको प्ले स्टोर पे नहीं मिलेंगे, लेकिन आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं इस ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइज बहुत ही ज़बरदस्त एप्लीकेशन है, अभी नया है, अभी नया ही लॉन्च हुआ है, कुछ ही दिनों हुए हैं। और इस ऐप पर आप free of cost ipl match देख सकते हैं, बॉलीवुड न्यू रिलीज मूवी भी देख सकते हैं, ड्रामा एपिसोड, एनी अदर कोई भी एपिसोड हो देख सकते हैं आप free me. तो गाइज हम अपना प्ले स्टोर ओपन करेंगे। यहाँ मैं आपको पहला ऐप्स बता दूं जिसका नाम है R S T T V. Guys ये देखिए R S T T V, इसका डाउनलोड वन मिलियन से भी प्लस है और इसके रेटिंग भी का, काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं जिसे आप देख सकते हैं। और ये ट्वेंटी वन एम बी का है मात्र, ज़्यादा एम बी का ऐप्स भी नहीं है। और गाइज दो ऐसे ऐप्स और हैं जिनको मैं आपको दिखा रहा हूँ। गाइज ये देखिए, यही है वो तीनों ऐप्स जो आपको तीनों को तीनों ऐप्स में आप free me ipl match देख सकते हैं और मूवी, बहुत सारे ड्रामा एपिसोड सब कुछ आप देख सकते हैं free me. आपको यहाँ इस ऐप से आपको, आपको कोई रिचार्ज नहीं करवाना पड़ेगा, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो गाइज पहला है आर एस टी टी वी, आप देख सकते हैं, दूसरा है एम आर टी वी और तीसरा है M H D T V world. इन तीनों ऐप्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं।
और गाइज तो गाइज कैसा लगा ये ऐप्स कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल पर आप लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाले न्यू नॉलेजेबल वीडियो आपको मिलते रहें। तो गाइज चलते हैं फिर।